हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप python programming language को सीख सकते हैं और इसको सीखने का फ़ायदा क्या है, इसको सीखकर आप कहां-कहां पे यूज़ कर सकते हैं, इसको सीखने के लिए क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, कौन-कौन सी कंपनीज है जो इसको यूज़ करती है और बहुत सारी चीज़ें ऐसे ही। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि इसको सीखने का आपका फ़ायदा क्या मिलेगा। तो सबसे पहली बात, इसका जो कोड होता है वो आपको सीखने में बहुत आसानी होगी। इसको जो देखने में जो कोड होता है वो काफ़ी छोटा होता है और इसको जो लिखना भी होता है वो काफ़ी आसान होता है। तो इसके लिए ये programming language काफ़ी पॉपुलर है। दूसरी बात, ये programming language जो है ये डायनामिकली टाइप्ड होती है, जिसका मतलब ये है कि अगर आप कोई नंबर लिख रहे हो, सेव कर रहे हो, या फिर कोई अल्फ़ाबेट ए बी सी डी वगैरह कुछ सेव कर रहे हो, तो आपको इस प्रोग्राम में बताना नहीं पड़ेगा कि आप क्या सेव कर रहे हो, क्या वेरिएबल में सेव कर रहे हो। तो इस कारण से प्रोग्राम काफ़ी छोटा हो जाता है और ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं होता है इसको समझने के लिए। तीसरी बात, ह्यूज लाइब्रेरी सपोर्ट होता है, यानी कि फॉर एग्जांपल अगर आप कोई गेम्स बनाना चाहते हो तो उसके लिए आपको नॉर्मली 200 से 300 लाइन्स का कोड लिखना पड़ सकता है, बट लाइब्रेरीज का यूज़ करके आप सिर्फ 10 से 20 लाइन्स में ही अच्छे अच्छे गेम्स बना सकते हो। और चौथी बात है, ह्यूज कम्युनिटी सपोर्ट होता है, यानी कि अगर आप इस programming language को सीख रहे हो और अगर आपको कहीं पे यहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है तो आप नॉर्मल से गूगल कर सकते हो और इसके ऊपर आपको बहुत सारी चीज़ें सपोर्ट मिल जाएंगी, क्योंकि लोगों ने पहले से ही उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हल करके रखा हुआ है। और उसके बाद हम जान लेते हैं कि इसको कहाँ कहाँ पे यूज़ किया जा सकता है। तो आजकल तो हम सभी जानते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग, ये तीनों टॉपिक्स कितनी पॉपुलर है, और उसके बाद डेटा साइंस भी। तो इन सारी चीज़ों में आप यूज़ कर सकते हो और उसके साथ साथ ही आप वेबसाइट्स वगैरह क्रिएट कर सकते हो। इसका जो फ्रेमवर्क होता है जैंगो करके, उसकी मदद से, और ऐसे ही बहुत सारे फ्रेमवर्क्स वगैरह होते हैं जिसकी मदद से आपका जो कोड लिखना होता है वो आसान हो जाता है। तो फ्रेमवर्क्स और लाइब्रेरीज जो होती हैं वो इसी काम की होती है, ताकि आप कम लाइन्स ऑफ कोड में बहुत सारे काम कर सको। और उसके अलावा आप गेम्स वगैरह बना सकते हो। वैसे तो ये उतना पॉपुलर नहीं है गेम्स बनाने के लिए, बट फिर भी आप बना सकते हो। और उसके बाद आप सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट वगैरह कर सकते हो। और एथिकल हैकिंग अगर आपको सीखनी है तो पाइथन को अच्छा माना जाता है। और उसके बाद अगर आपको ऑटोमेशन करना है, किसी टास्क को ऑटोमेट करना है, तो उसमें भी पाइथन अच्छा खासा काम आ जाता है। उसके बाद हम जान लेते हैं कि कौन-कौन सी कंपनीज है जो इसको यूज़ कर रही है। तो यहाँ पर आपको जितना भी दिख रहा है कंपनीज का लिस्ट, ये सारी कंपनीज इसको यूज़ करती है। बस एक बात आपको ध्यान रखना है कि ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर ये लोग पाइथन यूज़ कर रहे हैं तो सिर्फ python programming language ही यूज़ कर रहे होंगे। इसके अलावा वो लोग C plus plus, C language, Java, JavaScript वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर पाइथन यूज़ कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि ये जो काम कर रहे हैं उसमें पाइथन भी कभी कहीं पे यूज़ किया गया हुआ है और उसके अलावा बाकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस भी यूज़ हुई हुई है। तो इसका आप ध्यान रख सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर गूगल, YouTube, नासा वगैरह, पेपल वगैरह सभी में पाइथन्स का थोड़ा बहुत या फिर बहुत ज़्यादा भी यूज़ हुआ हुआ है।
और उसके बाद हम जान लेते हैं कि आपको requirements क्या चाहिए होंगी, क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो एक बेसिक सा लैपटॉप चार जी बी रैम वगैरह होता है, सिंपल जितना भी होता है उसमें भी आप अच्छे खासे तरीके से पाइथन को यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद अगर आपको फ़ोन्स में भी बहुत लोग रन करते हैं Termux ऐप की मदद से, वो आप कर सकते हो। और अगर आपको Termux ऐप के बारे में अच्छे में जानना है कि आप Termux ऐप की मदद से ही python programming language कैसे इंस्टॉल करके और रन कर सकते हो अपने फ़ोन में ही, तो उसके ऊपर मैंने पहले वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में उसके ऊपर लिंक मिल जाएगा। पर अगर आपको अपने लैपटॉप से ही सीखना है तो आप python language का जो इंस्टॉलर होता है वो आप इंस्टॉल कर सकते हो python डॉट ऑर्ग से, उसकी जो वेबसाइट है ऑफिशियल python की। और उसके बाद आपको कोड एडिटर की ज़रूरत पड़ेगी, जिसके लिए विजुअल स्टूडियो कोड काफ़ी पॉपुलर है। पर अगर python के लिए जो डेडिकेटेड जो होता है वो पाईचार्म में एक आईडीई है, जिसमें आपका जो python का जो जितना भी सपोर्ट होता है वो आपको मिल जाएगा। और आप python कहाँ कहाँ से सीख सकते हो, तो वैसे तो आप python को किसी वेबसाइट से भी सीख सकते हो और YouTube वगैरह वीडियो से भी सीख सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप वीडियोस देखकर ही सीखो, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आप वीडियोस से देखोगे तो एक कहावत है कि पिक्चर्स जो होती है वो हज़ार शब्द बोलते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप अगर वीडियोस देखोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि आखिर ये programming language क्या करता है और आपको कैसे सीखना है, ये आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और ये programming language आपको अच्छे से समझ में आएगा। सो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि YouTube से आप सीख सकते हो। YouTube पर आपको काफ़ी फ्री programming लैंग्वेजेस की जो ट्यूटोरियल्स होती हैं वो आपको बहुत सारी मिल जाएंगी, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही। और अगर आपको लगता है कि आप वेबसाइट्स वगैरह से पढ़ के सीख सकते हो तो W three schools dot com है, वहाँ से भी आप सीख सकते हो। फ्री कोड कैंप भी है। और उसके बाद मैं आपको कुछ टिप्स वगैरह बताना चाहूँगा जिसकी मदद से आपको ये सीखने में आसानी हो या फिर आपको कोई दिक्कत ना हो। तो सबसे पहली बात, जितना हो सके आप ट्राई करना कि जो प्लेलिस्ट में जो वीडियोज़ होती हैं, जो छः छः मिनट या फिर सात सात मिनट्स की जो होती है बीस तीस वीडियोज़, वैसे वीडियोज़ आप देखने का ट्राई करना। और जो वीडियोज़ होती है जैसे learn Python in one hour, learn Python in five hours, जो ऐसी वीडियोज़ होती है इसको मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इसको आप मत अभी मत देखो, क्योंकि इसमें जो प्रॉब्लम होगी कि आप एक ही बार में पूरी कंटेंट आप एक बार में नहीं समझ पाओगे। सो अगर आप प्लेलिस्ट्स में देखोगे तो वहाँ पर आपको डिवाइड किया हुआ नजर आएगा, अलग अलग पार्ट्स में आपको अलग अलग चीज़ें एक बार में नहीं सीखोगे, थोड़े थोड़े टाइम करके सीखोगे। तो इससे आपको प्लेलिस्ट्स में जो देखने की होती है उससे आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो आप प्लेलिस्ट्स में देखना पसंद करोगे तो अच्छा रहेगा। और उसके बाद आप YouTube में फ़िल्टर्स यूज़ कर सकते हो जिसकी मदद से आपको सिर्फ प्लेलिस्ट ही दिखेंगी। और उसके बाद आपको प्रैक्टिस करते रहना है, सिर्फ वीडियोस देखने से नहीं होगा, सिर्फ सीखने से ही नहीं होगा, आपको प्रैक्टिस भी करते रहना होगा। और उसके बाद बिगनर्स लोग काफ़ी ये गलती करते हैं कि एक बार में ही तीन चार लैंग्वेजेस programming languages सीखने लग जाते हैं। ठीक है, आगे चलकर आप तीन चार programming लैंग्वेजेस सीख सकते हो, बट शुरू में आपको सिर्फ एक programming language पे फोकस रहना होगा। तो इस टाइम पर अगर आप python सीखना चाहते हो तो सिर्फ python पे ही फोकस करो। उसके बाद कीप पेशेंस है, आपको सब्र करना है और कोई भी programming language आप बहुत जल्दी नहीं सीख जाओगे।
मैंने भी जब जावा स्क्रिप्ट शुरुआत में सीखी थी तो मुझे आप, मुझे दो तीन महीने लग गए थे उसे अच्छे से सीखने में और बिना एरर के अपने काम को करने में। सो आपको सब्र बनाए रखना है और शुरू शुरू में प्रॉब्लम्स आएंगी ही, पर कुछ टाइम के बाद आपको अच्छे से समझ में आने लगेगा कि ये कैसे काम कर रहा है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हो पाइथन का। फेसबुक ग्रुप्स में आप जा सकते हो, वहाँ पर आप क्वेश्चंस पूछ सकते हो और वहाँ पर आपको आंसर मिल जाएगा। नहीं तो नॉर्मली आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हो, वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। जो क्वेश्चंस के आंसर आपको गूगल पे नहीं मिलेंगी वो आपको फेसबुक ग्रुप्स में आप पूछ सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर आपको जो पाइथन का जो पूरा चार्ट है वो बेसिक से शुरू से लेके अंत तक कहाँ तक कहाँ तक ये होता है, ये आप यहाँ पे देख सकते हो। ये मैंने roadmap.sh करके एक वेबसाइट है, वहाँ से आपको दिखाया हुआ है, आप उस वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको शुरू शुरू में पाइथन का जो बेसिक सिंटैक्स है वो सीख लेना है, वेरिएबल्स, डेटा टाइप्स वगैरह है, कंडीशनल वगैरह है और फंक्शंस वगैरह, लिस्ट, टपल्स, ये जो चीज़ें होती है ये आपको सीख लेनी है। और उसके बाद आप डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम्स जो होती है वो पाइथन में काफ़ी पॉपुलर होती है। सिर्फ पाइथन में ही नहीं और भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में भी ये कॉन्सेप्ट होता है। सो ये आपको सीख लेनी है और धीरे धीरे इसी चार्ट को आप फॉलो कर सकते हो और इसी तरह से आप आगे बढ़ सकते हो पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। और उसके बाद ये वेबसाइट भी आप चेक कर सकते हो roadmap.sh। यहाँ पर सिर्फ पाइथन ही नहीं और भी कई सारी चीज़ों के आपको रोड में मिल जाएंगे, जहाँ से आप देख सकते हो कि आपको कहाँ कहाँ से क्या क्या सीखनी है, एंड्रॉयड ऐप्स कैसे बनानी है उसकी भी आप यहाँ पे रोड मैप देख सकते हो, गाइड देख सकते हो। सो, इतना था इस वाले वीडियो के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर लेना और अगर इस तरह की वीडियोस पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, see you, tata.